नमस्कार दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि नवरात्र का सातवें दिन माँ के किस स्वरूप की पूजा होती है। तो दोस्तों मैं बता दूं कि सातवें दिन माँ कालरात्रि की पूजा होती है। तो और आगे मैं बताऊंगी कि माँ कालरात्रि की पूजा करने की विधि क्या है, माँ कालरात्रि को कौन सा भोग लगाएं, कौन सा फूल उनको पसंद है, पूजा में कौन सा फूल अर्पित करें और माँ कालरात्रि की पूजा करने से कौन से संकटों से मुक्ति मिलती है, इनके पूजा का क्या परिणाम होता है, पूजा करने से क्या फल की प्राप्ति होती है, पुण्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों ये सप्तमी की पूजा की संपूर्ण विधि बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो दोस्तों नवरात्र का सातवां दिन महासप्तमी के नाम से जाना जाता है। महासप्तमी के दिन माँ दुर्गा के सातवें स्वरूप माँ कालरात्रि की पूजा की जाती है। वैसे अधिकतर भक्त माता का रूप देखकर ही डर जाते हैं, किंतु कालरात्रि माँ विद्युत जैसी ऊर्जा वाली है। भक्तों के सभी दुख वह विद्युत जैसी तेजी से खत्म कर देती है। कहते हैं कि इनके स्मरण मात्र से ही भूत पिशाच भय और अन्य सभी तरह की परेशानी दूर हो जाती है। अतः नवरात्र के सातवें दिन माँ कालरात्रि की पूजा बड़ी ही फलदायी है। माँ दुर्गा ने असुरों के राजा रक्तबीज का वध करने के लिए माँ कालरात्रि के रूप को उत्पन्न किया। माँ के इस रूप की पूजा करने से बुरे समय का नाश होता है और इनकी कृपा से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। माँ कालरात्रि की पूजा भक्त को माला माल बना देती है। माँ दुर्गा का यह स्वरूप काफ़ी भयंकर है। इनका रंग काला है और ये तीन नेत्रधारी है। माँ कालरात्रि के गले में विद्युत की अद्भुत माला है। माँ के हाथों में खड़ग और कांटा है और इनका वाहन गधा है। लेकिन ये हमेशा अपने भक्तों का कल्याण करती है, इसलिए इन्हें शुभंकारी भी कहते हैं। Maa Kaalratri की पूजा सुबह चार से छः बजे तक करनी चाहिए। माँ की पूजा के लिए लाल रंग के कपड़े पहनने चाहिए। मकर और कुंभ राशि के जातकों को कालरात्रि की पूजा जरूर करनी चाहिए। परेशानी में हो तो आप सात या सौ नींबू की माला देवी को चढ़ाएं। सप्तमी की रात्रि तिल या सरसों के तेल का अखंड ज्योत जलाएं। सिद्ध कुंजिका स्रोत, अर्गला स्रोतम, काली चालीसा, काली पुराण का पाठ करना चाहिए। यथासंभव इस रात्रि संपूर्ण दुर्गा सप्तशती का पाठ भी आप कर सकते हैं। भोग लगाने के बाद माँ के मंत्रों का जप करें, फिर आप सप्तशती का पाठ कर सकते हैं। दोस्तों इस दिन आपको ध्यान रखना है कि काले रंग के वस्त्र धारण करके पूजा पे ना बैठें या पूजा करते समय किसी को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से पूजा न करें। तो दोस्तों आज की जानकारी आपको कैसी लगी, वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। Thanks.